तो ये probability का हमारा फर्स्ट पार्ट है, जिसमें आज हम इसका इंट्रोडक्शन करेंगे कि probability क्या होती है। ठीक है, probability पार्ट वन। तो probability जैसे आप छोटी क्लासेस से पढ़ते ही आ रहे हैं कि probability होती क्या है, तो probability के बारे में अगर हम थोड़ा सा डिस्कस कर ले भाई probability का मतलब क्या है। probability वर्ड बनता है प्रोबेबली। प्रोबेबली मतलब जिसमें कुछ वर्ड्स आते हैं जैसे चांस हो गया, odds in favour, odds against, इस तरह के जो वर्ड्स हैं जिसमें आप किसी चीज के होने की संभावनाएं तलाशते हो कि ये ऐसा हो सकता है या नहीं हो सकता है, तो वहां पर हम यूज करते हैं probability का concept. जब probability का concept हम यूज करेंगे तो उसके अंदर मेन दो तरह की probability होती है, एक होती है सब्जेक्टिव probability और दूसरी होती है ऑब्जेक्टिव probability. जो सब्जेक्टिव probability होती है ये बेसिकली डिपेंड होती है पर्सनल जजमेंट के ऊपर या फिर अपने एक्सपीरियंसेस के ऊपर। ठीक है, इसकी जब हम हेल्प लेते हैं तो इसकी हेल्प से हम बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस कर, कर सकते हैं जहां पर हम डिसीजन मेकिंग जो होती है यहाँ पर उसके लिए बहुत काम आती है कि डिसीजन आप कोई भी किसी काम को करने के लिए आप जो डिसीजन लेने वाले हो वो किस तरीके से आप लो, तो उसमें probability आपकी हेल्प करती है। लेकिन हम यहाँ पर जो डिस्कस करने वाले हैं हम सिर्फ ऑब्जेक्टिव probability डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि जो सब्जेक्टिव probability होती है वैसे जो डेली लाइफ में काम आती है, जहां पर आप किसी चीज के बारे में कोई डिसीजन लेते हो कि भाई ये काम हमें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, वहां पर हमारी एक पर्सनल जजमेंट होती है कि हमें ये काम करना है या नहीं करना है। तो हम यहाँ पर बेसिकली डील कर रहे हैं ऑब्जेक्टिव probability में। तो सबसे पहले जो टर्म आपके पास आती है वो है एक्सपेरिमेंट। अब एक्सपेरिमेंट का मतलब ये नहीं है कि जो साइंस के एक्सपेरिमेंट बच्चे करते हैं वही एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। एक्सपेरिमेंट probability में भी होते हैं और बहुत सारे एक्सपेरिमेंट होते हैं। तो एक्सपेरिमेंट का मतलब है कि कोई भी आप जब एक इवेंट परफॉर्म करते हो, an experiment may be described as a performance that produces certain result. जब कोई आप एक्सपेरिमेंट करते हो, जब कोई आप काम करते हो, उस काम से जो रिजल्ट निकलता है उसी को हम बोलते हैं एक्सपेरिमेंट। तो नॉर्मल जैसे एक्सपेरिमेंट वर्ड आते क्या आता है साइंस के, वो आता है कि साइंस में लैब लैब में जो बच्चे एक्सपेरिमेंट करते हैं वो भी एक्सपेरिमेंट होता है और वहां से भी एक रिजल्ट आता है। लेकिन जब कॉमर्स का बच्चा एक्सपेरिमेंट करता है तो वो probability में भी एक्सपेरिमेंट करता है और वहां से कुछ रिजल्ट निकालता है। अब वो रिजल्ट क्या होते हैं, कैसे होते हैं, उसके बारे में डिटेल में एक चीज सारी चीज हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले बात है यहाँ पर रैंडम एक्सपेरिमेंट। रैंडम एक्सपेरिमेंट देखिए, जब हम एक्सपेरिमेंट करेंगे तो कई बार ऐसा होता है कि हमें पता होता है कि सर्टेन रिजल्ट आ रहा है, एक रिजल्ट फिक्स आ रहा है। एक होता है कि रैंडम एक्सपेरिमेंट। रैंडम एक्सपेरिमेंट जब हमें नहीं पता कि रिजल्ट आगे आने क्या वाला है। जैसे आप कॉइन को टॉस करते हो, अब कॉइन को टॉस करके आप बता तो नहीं सकते ना कि भाई हेड आएगा टेल आएगा। हम सिर्फ एक अनुमान लगा सकते हैं, हम एक प्रोबेबिलिटी बता सकते हैं कि भाई शायद हेड आ जाए, शायद टेल आ जाए, लेकिन वहां पर एक प्रोबेबल यानी जो चांस है, चांस है वहां पर हमेशा, आप एग्जैक्ट नहीं बता सकते। आप डाइस को थ्रो करोगे, डाइस थ्रो करने पर वन आएगा, टू आएगा, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स क्या आएगा, भाई चांस है, कुछ भी आ सकता है। तो रैंडम एक्सपेरिमेंट मतलब जहां पर आप सर्टेन ना हो कि आगे क्या आने वाला है। An experiment is defined to be random If the result of the experiment depend on the chances only. तो ये चांस के ऊपर होता है, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे डाइस और ये सब हमने डिस्कस कर ही लिया, ये क्या होता है। अब यहां पर उसके बाद जब आपने एक एक्सपेरिमेंट किया, एक्सपेरिमेंट करने के बाद आपको बनाना होगा उसका एक सैंपल स्पेस। अब ये सैंपल स्पेस क्या होता है? सैंपल स्पेस का मतलब कि जहां पर आपने जब एक्सपेरिमेंट जब आप करते हो तो उस एक्सपेरिमेंट में जितने भी इवेंट पॉसिबल होते हैं उसको एक एक करके जब आप लिख देंगे इन फॉर्म ऑफ सेट, तो उसको बोलते हैं सैंपल स्पेस। तो सैंपल स्पेस को जब हम डिनोट करेंगे तो उसको डिनोट करने के लिए हम यूज करेंगे यहाँ पर, ठीक है, कैपिटल एस से डिनोट करेंगे। और जो भी आपका इवेंट बनेगा, जैसे हमने डाइस को थ्रो किया, डाइस को थ्रो करने पर क्या होगा, क्या क्या आएगा, वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, फोर आएगा, फाइव आएगा, सिक्स आएगा। तो ये सारे इवेंट हमने लिख दिए one two three four five six. तो ये सारे आपके क्या बन गया, सैंपल स्पेस बन गया। तो सबसे पहले अगर हम बात करें इवेंट्स की, इवेंट्स होता क्या है, तो इवेंट जैसा कि हमें ये पता है कि जब हम एक्सपेरिमेंट करते हैं, कोई भी एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो उस एक्सपेरिमेंट में कुछ आपके पास रिजल्ट आता है, कुछ आपके पास आउटकम आता है। तो वो जो आउटकम या रिजल्ट जो होता है उसी को हम बोलते हैं इवेंट। द रिजल्ट और outcome of a random experiment are known as event. अब जो इवेंट होता है, अब इवेंट्स जनरली हम जो डिनोट करते हैं ना, इवेंट्स जनरली डिनोट करते हैं सिंपल और कंपाउंड जो इवेंट होता है उसमें हम डिनोट करते हैं। लेकिन उसके अलावा भी अगर हम टाइप्स के हिसाब से देखें तो कुछ और टाइप के इवेंट्स भी होते हैं। देखिए सबसे पहले हम बात करें भाई सिंपल इवेंट। सिंपल इवेंट का मतलब जैसा कि इसका नाम है भाई सिंपल, तो बिल्कुल आ, सिंपल मतलब इसके अंदर एक आउटकम आता है। इस कैसा भी आप इवेंट कर रहे हो इसके अंदर सिर्फ एक आउटकम आएगा। अब एक आउटकम आने का मतलब, जैसे मान लो आप कॉइन को तीन बार टॉस कर रहे हो, तो तीन बार टॉस कर रहे हो तो एक आउटकम कैसा हो सकता है भाई, आ गया हेड हेड हेड, ये एक आउटकम है, ये तीन आउटकम नहीं है। हमने तीन कॉइन को टॉस करा है तो एक इवेंट हमारा ये बना है हेड हेड हेड, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास सिंपल इवेंट, या आप इसे बोल सकते हो एलिमेंट्री इवेंट। दूसरा इवेंट हो गया हमारे पास कंपोजिट, या फिर इसे हम बोल सकते हैं कंपाउंड, जिसके अंदर एक से ज़्यादा आ जाए वो कंपाउंड इवेंट हो गया। जैसे यहाँ पर हेड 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 आया, अगर मान लो मैंने इसके साथ एक इवेंट और ले लिया, एक तो ये आ गया, एक दो हेड वाला ले लिया, दो होते ही ये कंपाउंड में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी एक से ज़्यादा होते ही कंपाउंड में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर एक इवेंट है तो सिंपल इवेंट बोलेंगे, अगर एक से ज़्यादा इवेंट है तो इसका मतलब दो इवेंट, और उसको बोलेंगे कंपाउंड इवेंट। उसके बाद श्योर इवेंट। श्योर इवेंट का मतलब इसका भी जो नाम है ये इसकी कहानी कह रहा है। श्योर इवेंट मतलब कंफर्म है कि होना ही होना है, ठीक है, बिल्कुल कंफर्म इवेंट। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं डाइस को थ्रो करूं और डाइस को थ्रो करने पर मैं कहता हूं कि भाई डाइस को मैं थ्रो कर रहा हूं तो सेवन से छोटा नंबर आ जाए, तो कोई सा भी नंबर आ जाए, सारे सेवन से छोटे ना, वन आ जाए, टू आ जाए, थ्री फोर फाइव सिक्स, कोई भी आ जाए, सारे सेवन से छोटे, तो यानी मेरा जो रिजल्ट है ना वो आएगा ही आएगा। जो मैंने सोचा है कि सेवन से छोटा नंबर आए वो आएगा ही आएगा, that is called sure event. और इसकी जो प्रोबेबिलिटी होती है श्योर इवेंट की, ये हमेशा वन के बराबर होती है।
उसके बाद है इम्पॉसिबल इवेंट। अब इम्पॉसिबल इवेंट को अगर हम बात करें तो जैसा यहाँ भी इसका जो नाम है वही बता रहा है कि जो हो नहीं सकता। कैसे, जैसे मान लो हम डाइस को थ्रो करने जा रहे हैं और मन में सोचे कि यार कि सेवन से बड़ा नंबर आ जाए, एक ही बार थ्रो करना है, ये नहीं कहना कि जब सिक्स आ जाएगा फिर दोबारा टर्न आएगी, गेम नहीं खेल रहे हम, probability कर रहे हैं कि आपको एक ही बार थ्रो करना है, एक ही बार थ्रो करने पर सेवन से बड़ा नंबर आ जाए या सिक्स से बड़ा नंबर आ जाए, तो पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि उसमें नंबर ही नहीं होता। तो इसी तरह के इवेंट को हम बोलते हैं इम्पॉसिबल इवेंट, और इसकी जो probability है ये होती है ज़ीरो के बराबर। नेक्स्ट इवेंट है इक्वली लाइकली इवेंट, या फिर आप म्यूचुअली सिमेट्रिक बोल सकते हो या इसे इक्वी प्रोबेबल इवेंट बोल सकते हो। अब म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट का और इक्वली लाइकली इवेंट का मतलब क्या हो गया, यहाँ भी इसका जो नाम है कह रहा है कि इक्वली लाइकली यानी जिसके होने की पॉसिबिलिटी बराबर हो। जैसे हम कॉइन को टॉस करते हैं, कॉइन को टॉस करने पर क्या होता है, हेड और टेल दोनों के पास बराबर बराबर चांस है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है दोनों का। तो यहाँ पर कोई भी सिचुएशन या कोई भी किसी भी तरह की चीज़ इसके ऊपर इफेक्ट नहीं डाल सकती। वो कॉइन अगर आप टॉस करोगे हेड या टेल आना है तो वो हेड ही टेल आना है, चाहे उसे आप किसी भी मौसम में कर रहे हो या किसी भी जगह कर रहे हो या किसी के द्वारा कर रहे हो, कोई भी चीज़ उसके ऊपर इफेक्ट नहीं डाल सकती। तो उसको बोलते हैं हम इक्वली लाइकली आउटकम। अगर कुछ ऐसा आ जाए कि उस आउटकम के ऊपर इफेक्ट पड़ जाए, जैसे मान लो मैं कहूँ कि मैं एक बास्केटबॉल एक बास्केटबॉल को थ्रो कर रहा हूँ और बास्केट के अंदर मुझे डालने की कोशिश करनी है। अब वो बास्केट जो होगी बास्केट में, बास्केटबॉल बास्केट में जाएगी या नहीं जाएगी, है तो दो ही चीज़, या तो जाएगी या फिर नहीं जाएगी। लेकिन यहाँ पर ये इक्वली लाइकली आउटकम नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि बास्केटबॉल को जब हम थ्रो करेंगे तो ये देखा जाएगा कि बास्केटबॉल को थ्रो कौन कर रहा है, क्या उसको कोई एक प्लेयर कर रहा है, प्लेयर मतलब जो रेगुलर खेलता है बास्केटबॉल, या फिर एक ऐसा व्यक्ति कर रहा है जो बास्केटबॉल खेलना ही नहीं जानता। तो यहाँ पर क्या होगा, जो प्लेयर की एबिलिटी है वो इफेक्ट डालेगी probability के ऊपर। अगर जो बास्केटबॉल प्लेयर है वो डालने की कोशिश करेगा तो उसके पास नंबर ऑफ चांसेस ज़्यादा होंगे, बेशक एक बार भी ना जाए लेकिन नंबर ऑफ चांसेस ज़्यादा होंगे। और दूसरा जो प्लेयर है जो कभी बास्केटबॉल पकड़ा ही नहीं, जिसने खेला ही नहीं, अगर वो डालने की कोशिश करेगा तो उसके नंबर ऑफ चांसेस बहुत कम होंगे, बेशक उसकी सारी चली जाए, ठीक है, लेकिन उसके पास नंबर ऑफ चांसेस कम होंगे बिकॉज ऑफ देयर एबिलिटी. तो यहाँ पर एबिलिटी फ़र्क डाल रही है, इवेंट तो दो ही है, यहाँ तो बास्केटबॉल बास्केट में जाएगी या नहीं जाएगी, लेकिन ये इक्वली लाइकली आउटकम नहीं है। जैसे आप कॉइन को टॉस करते हो तो कॉइन को मैं टॉस करूं, कोई और टॉस करे, कोई प्लेयर टॉस करे, कोई नॉन प्लेयर टॉस करे, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, वो हेड या टेल है वही आएगा, उसमें आप कोई इफेक्ट नहीं डाल सकते। तो उसको हम बोलते हैं इक्वली लाइकली आउटकम। उसके बाद अगर हम बात करें एल्जेब्रा ऑफ इवेंट की, अब एल्जेब्रा ऑफ इवेंट में सबसे पहले आता है कॉम्प्लीमेंट ऑफ इवेंट। अब कॉम्प्लीमेंट ऑफ इवेंट के अंदर, कॉम्प्लीमेंट ऑफ इवेंट की अगर हम बात करें तो इसके अंदर एक हमारे पास सैंपल स्पेस होना चाहिए, एक सैंपल स्पेस होना चाहिए। सपोज एक डाइस का एग्जांपल ले लेते हैं कि भाई एक सैंपल स्पेस हमारे पास क्या बना, डाइस जब हम थ्रो करते हैं तो one two three four five and six, हमारे पास ये छः आउटकम आ सकते हैं। तो अगर हमारे पास एक इवेंट है ए, जिसमें मैं कहता हूँ कि भाई इवन नंबर आ गए, और फिर पूछ लिया जाए इसका कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट को हम किस तरह से डिनोट करेंगे, या तो हम डिनोट करेंगे ए डैश से, या फिर हम डिनोट करेंगे ए के ऊपर सी लगा देंगे, या फिर हम डिनोट करेंगे ए के ऊपर बार से। ये सारे के सारे किसके सिंबल हैं, ये सारे के सारे डिनोट करेंगे कॉम्प्लीमेंट को। तो कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या हुआ, कॉम्प्लीमेंट को हम कंपेयर करेंगे सैंपल स्पेस से। जैसे हम सेट्स सेट्स में कन्वर्ट करते थे, सेट्स में हम कन्वर्ट करते थे कि भाई जो कॉम्प्लीमेंट सेट है वो क्या होगा, तो हम उसको यूनिवर्सल सेट से कंपेयर करते थे। यहाँ पर यूनिवर्सल नहीं होगे, यहाँ पर सैंपल स्पेस होगा। तो यहाँ पर हम देखेंगे भाई दो चार छः तो ऑलरेडी हमारे पास है, हमें ऐसे एलिमेंट्स चाहिए जो इसको पूरा कर दे, सैंपल स्पेस के बराबर कर दे। तो यानी ए कॉम्प्लीमेंट क्या बनेगा, ए कॉम्प्लीमेंट आ गया यहाँ से वन थ्री एंड फाइव। इन दोनों को मिलाने के बाद, इन दोनों को यूनियन करने के बाद आपके पास पूरा सैंपल स्पेस बन जाना चाहिए, ठीक है। दूसरा है हमारे पास इवेंट ए और बी, और का मतलब आ जाता है प्लस या यूनियन कह सकते हो आप, कि ए और बी दोनों का आपको यूनियन करना है, दोनों को इकट्ठा करना है। मान लो एक बी हमारे पास सेट है जिसमें मैं ले रहा हूँ सिर्फ प्राइम नंबर, प्राइम नंबर आ गए टू थ्री और फाइव। तो इन दोनों का अगर आपको यूनियन करना है, ए और बी अगर आपसे पूछ लिया जाए तो इसके अंदर जो जितने भी एलिमेंट है वो सारे आपको लिखने हैं। टू दोनों में आ रहा है लेकिन एक ही बार लिखना है, सेट्स में एलिमेंट एक ही बार लिखते हैं, two three four five and six. उसके बाद है event A and B, and का मतलब हो गया इंटरसेक्शन, ठीक है, इसका मतलब हो गया इंटरसेक्शन मतलब कॉमन। तो जब ए इंटरसेक्शन बी निकालोगे, जो दोनों में कॉमन एलिमेंट है, कॉमन एलिमेंट दोनों में टू आ रहा है, तो यहाँ पर लिख देंगे हम two. The event A but not B, event A तो होना चाहिए लेकिन बी नहीं होना चाहिए, तो इसको हम कैसे डिनोट करेंगे, A minus B. A minus B मतलब सिर्फ आपको ए के एलिमेंट लिखने हैं, लेकिन जो बी में आ चुका है उसको मत लिखना, जो बी में आ चुका है उसको मत लिखना, जो सिर्फ ए है उसको लिखना है। तो ए के अंदर टू फोर सिक्स है, लेकिन इसमें टू ऐसा है जो बी के अंदर भी है, जो दूसरी पार्टी को भी बिलोंग कर रहा है, तो दूसरी पार्टी को बिलोंग कर रहा है उसको बाहर करो अपनी पार्टी से, ठीक है। तो सिर्फ क्या आएगा आपके पास जो आपके लिए लॉयल है, फोर और सिक्स। अगर इसको उल्टा हो कि यहाँ पर आ जाता है event B but not A, तो बी माइनस ए लिखेंगे। तो बी माइनस ए में आपको सिर्फ बी के एलिमेंट लिखने हैं, फिर काम वही करना है, जो दोनों पार्टी में खेल रहा हो उसको हटा दो। तो यहाँ से टू को हटा देंगे तो आ जाएगा थ्री फाइव।
उसके बाद है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट या फिर बोलते हैं इनकम्पेटिबल इवेंट। तो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट जब ऐसे कोई इवेंट जिनके कोई भी इंटरसेक्शन ही ना आए, कुछ कॉमन ही ना आए, उसको बोलते हैं म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। जैसे फॉर एग्जांपल कि अगर आपके पास एक इवेंट मान लो हम यहाँ पर ले लेते हैं ई वन टू थ्री और एक इवेंट हमने ले लिया एफ फोर फाइव सिक्स, तो इसमें आप देख रहे हो कि इसमें कॉमन कुछ भी नहीं है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट। इसमें कॉमन कुछ भी नहीं है। उसके बाद आता है एग्जॉस्टिव इवेंट। एग्जॉस्टिव का मतलब होता है कि अगर आप यूनियन करो तो पूरा का पूरा सैंपल स्पेस बन जाए। अगर जैसे ई और एफ है, इन दोनों का अगर मैं यूनियन कर दूं और ये पूरा का पूरा सैंपल स्पेस बन रहा है, देखो एक दो तीन चार पाँच छः, यूनियन करने पर पूरा सैंपल स्पेस बन रहा है, तो इसका मतलब ये दोनों जो ये दोनों जो हमारे पास इवेंट है इनको हम बोलेंगे एग्जॉस्टिव इवेंट है कि आपने यूनियन करा, यूनियन करने पर पूरा का पूरा सैंपल स्पेस बन जाए। ऐसे दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, तीन चार पाँच छः जितने मर्जी हो। अगर सबका आप यूनियन करोगे और वो पूरा का पूरा सैंपल स्पेस में कन्वर्ट हो जाए तो उन सारे को बोलेंगे हम एग्जॉस्टिव इवेंट। और आगे ऐसे ही म्यूचुअल एक्सक्लूसिव में भी हो सकता है, एक से ज़्यादा इवेंट भी हो सकते हैं, दो से ज़्यादा इवेंट भी हो सकते हैं। उन सबका अगर आप इंटरसेक्शन करोगे और कुछ भी कॉमन ना आए तो बोलेंगे म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट। और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ इवेंट ऐसे हों जो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव भी हों और एग्जॉस्टिव भी हो, जैसे यही एग्जाम्पल है, इसमें कॉमन कुछ भी नहीं आ रहा, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव भी है, लेकिन इंटर जब हमने यूनियन करा तो पूरा का पूरा सैंपल स्पेस बन गया, मतलब एग्जॉस्टिव भी है। तो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव भी है और एग्जॉस्टिव भी है, तो इस तरह के इवेंट भी पॉसिबल हो सकते हैं। तो ये तो सबसे पहले अगर हम क्लासिकल डेफिनेशन ऑफ probability की बात करें, क्लासिकल डेफिनेशन ऑफ probability का मतलब क्या है? The probability of occurrence of the event A is defined as the ratio of the number of event favourable to A to the total number of event, denoting this by this. ये probability की डेफिनेशन आप छोटी क्लासेस से पढ़ते ही आ रहे हैं कि जब भी आप probability निकालते हैं तो किस तरीके से निकालते हैं कि number of equally likely events favourable to A, यानी जो आपने ए इवेंट है उसके फेवरेबल इवेंट जो आपको ऊपर है वो लिखने हैं और जो नंबर टोटल नंबर है वो आपको नीचे लिखने हैं। यही probability की डेफिनेशन हम काफ़ी पहले से पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन इस डेफिनेशन के अंदर थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है। आ, इस डेफिनेशन के अंदर क्या होता है, यहाँ पर कुछ के कुछ डीमेरिट्स होते हैं, कुछ लिमिटेशंस होती हैं। क्या लिमिटेशंस होती हैं कि it is applicable only when the total number of event is finite. जब टोटल नंबर ऑफ इवेंट जब फाइनाइट होते हैं तभी हम इसको लगा सकते हैं। It can be used only when the event are equally likely और इक्वली प्रोबेबल। इक्वली लाइकली इवेंट जब होते हैं तब आप इसमें लगा सकते हो इसको। This definition has only a limited field of application like coin tossing, dice throwing, drawing cards. इस तरह की जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें हम ये वाली uh, ये वाली अप्रोच जो है ये हम लगा सकते हैं।
इसके अलावा एक और अप्रोच होती है जिसको हम बोलते हैं एक्सियोमेटिक अप्रोच और modern definition of probability. Axiomatic approach का मतलब क्या है कि अगर यहाँ पर कहता है कि भाई एक हमारे पास सैंपल स्पेस है, एक सैंपल स्पेस है और ए उसका एक इवेंट है, तो जो ए इवेंट आएगा उसकी प्रोबेबिलिटी हमेशा greater than equals to zero रहेगी। ठीक है, वन से बड़ी तो हो ही नहीं सकती है, वन से बड़ी तो हो ही नहीं सकती क्योंकि जो सैंपल स्पेस को वो क्रॉस ही नहीं कर सकता। तो ए इस इवेंट है और उसकी जो प्रोबेबिलिटी आएगी वो greater than equals to zero आएगी, और यहाँ पर दिया हुआ है for A is a subset और इक्वल्स टू सैंपल स्पेस। जो सैंपल स्पेस होता है पूरा, अगर हम पूरा का पूरा सैंपल स्पेस ले तो उसकी प्रोबेबिलिटी हमेशा वन के बराबर होती है। यानी अगर आपने कोई सैंपल स्पेस लिया, जैसे डाइस है, डाइस में एक दो तीन चार पाँच छः छः इवेंट आ गए, पूरा सैंपल स्पेस हो गया। अगर हम उन सब की प्रोबेबिलिटी निकालें तो उसका सम हमेशा वन के बराबर ही आता है। For any sequence of mutually exclusive event, अगर हमारे पास कोई म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट है, उसमें दो हैं, तीन हैं, चार हैं, जितने भी इवेंट है, अगर उन सब का हम यूनियन करें, उन सब का अगर हम यूनियन करें तो क्या होगा, सबकी प्रोबेबिलिटी आपको अलग अलग निकाल कर ऐड कर देनी है, क्योंकि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब है सारे डिफरेंट है। जैसे प्रोबेबिलिटी ऑफ मैं वन निकालूं डाइस में, probability of one, probability of two, probability of three, probability of four, probability of five, probability of six, सारे अलग अलग इवेंट है, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, लेकिन सबकी जो प्रोबेबिलिटी निकालेंगे तो इनकी जो यूनियन की प्रोबेबिलिटी आएगी, यूनियन मतलब पूरा सैंपल स्पेस हो गया, तो पूरे सैंपल स्पेस की प्रोबेबिलिटी वन है, और इन सबका अगर आप यूनियन करोगे, उनकी प्रोबेबिलिटी निकालोगे तो उसका सम भी वन के बराबर ही आएगा। क्योंकि प्रोबेबिलिटी ऑफ वन अगर आप निकालोगे तो वन अपॉन सिक्स, टू की भी वन अपॉन सिक्स, ऐसे सिक्स तक की सबकी प्रोबेबिलिटी वन अपॉन सिक्स आ जाएगी। अब one upon six, one upon six, one upon six को ऐसे आप छः बार ऐड करोगे तो क्या बनेगा, six by six, six by six, यानी वन के इक्वल आ गए। यानी अगर आप जितने भी इवेंट अगर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं उन सब की आप यूनियन की प्रोबेबिलिटी निकालना चाह रहे हो तो सिंपली करो कि सबकी प्रोबेबिलिटी अलग अलग निकाल के उनको ऐड कर दो। अब इसके अंदर आपको ये बताता है कि the probability of an event lies between zero and one both inclusive. जब आप किसी भी इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकालोगे तो उसके अंदर वो प्रोबेबिलिटी ज़ीरो से वन के बीच में लाई करेगी। बोथ इंक्लूसिव का मतलब होगा कि ज़ीरो भी हो सकती है, वन भी हो सकती है, उसके बीच में तो खैर होगी होगी। अगर प्रोबेबिलिटी ऑफ ए ज़ीरो हो जाए, अगर प्रोबेबिलिटी ऑफ ए ज़ीरो हो जाए तो उस इवेंट को हम बोलेंगे इम्पॉसिबल इवेंट, और अगर प्रोबेबिलिटी ऑफ ए वन के बराबर हो जाए तो उसको हम बोलेंगे श्योर इवेंट। इम्पॉसिबल मतलब जहाँ पर इवेंट होने की कोई चांस ही नहीं है, इसलिए प्रोबेबिलिटी ज़ीरो आ जाएगी, और श्योर इवेंट का मतलब है जहाँ पर इवेंट के होने का कंफर्म है कि वो तो होगा ही होगा, तो उस केस में जो प्रोबेबिलिटी है ये वन के बराबर आ जाएगी। Non occurrence of event is denoted by A naught और ए कॉम्प्लीमेंट। अगर इवेंट के ना होने की प्रोबेबिलिटी हमें निकालनी है, इवेंट के ना होने को हम डिनोट करते हैं ऐसे ए डैश से डिनोट कर सकते हैं, या ए के ऊपर हम सी लगा सकते हैं छोटा, या फिर आप ए को बार से भी डिनोट कर सकते हैं, ए बार। अगर हम वो लगा दें तो भी इसका मतलब वही होगा।
अगर हम यहाँ लगा दें ए बार, ठीक है, तो भी इसका मतलब है कि नॉट ए। इन सभी का मतलब क्या होगा, इन सभी का मतलब है कि इवेंट नहीं हो रहा, यानी नॉट ए। और किसी भी इवेंट की होने की और उसके ना होने की जो प्रोबेबिलिटी आएगी उसका सम हमेशा वन के बराबर होता है। जब भी आप इवेंट निकालोगे तो उस इवेंट के अंदर आपको कुछ वर्ड्स आपको मिलेंगे, ऑड्स अगेंस्ट या ऑड्स इन फेवर। इसका मतलब क्या होता है, अगर ये कहता है कि भाई ऑड्स इन फेवर या odds in against, the ratio of number of favourable event to the number of unfavourable event, यानी किसी भी इवेंट की होने की प्रोबेबिलिटी और उसके ना होने की जो प्रोबेबिलिटी होती है is known as odds in favour, यानी उसके होने की जो प्रोबेबिलिटी है उसको बोलेंगे ऑड्स इन फेवर और उसके ना होने की जो प्रोबेबिलिटी है उसको बोलेंगे ऑड्स इन अगेंस्ट। तो अगर आपको ऑड्स इन फेवर निकालना है तो ऑड्स इन फेवर निकालने का मतलब है कि आपको जितने भी उसकी इवेंट की होने की प्रोबेबिलिटी है उसको ऊपर रखना है डिवाइडेड बाय, और जो उसके ना होने की प्रोबेबिलिटी है उसको नीचे रखना है, ठीक है। अब ना होने की कैसे निकालोगे, टोटल में से उसके इवेंट की होने की प्रोबेबिलिटी माइनस कर दो तो उसके ना होने की आ जाएगी, क्योंकि हमें पता है कि दोनों का सम वन के बराबर होता है, वन मतलब टोटल प्रोबेबिलिटी। ऐसे ही अगर आप ऑड्स अगेंस्ट निकालना चाहते हो तो ये वाला जो पोर्शन है ये ऊपर आ जाएगा और ये वाला पोर्शन नीचे आ जाएगा। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स है, इनसे कुछ क्वेश्चंस हम समझ लेते हैं। जैसे कहता है कि coin is toss three times, what is the probability of getting two heads. एक कॉइन को अगर हम तीन बार टॉस करते हैं तो दो हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या है। जब कॉइन को आप तीन बार टॉस करोगे तो हमारे पास सैंपल स्पेस बनेगा ऐसे हेड हेड हेड, फिर हेड हेड टेल। अब दो हेड वाले केस आपको लिखने, तो टी को आप इधर ले जाओ, head tail head, tail head head, चार इवेंट तो ये बन गए। उसके बाद चार और कैसे बनेंगे, एक हेड और दो टेल। अब इस हेड को ट्रेवल कराओ, tail head tail, tail tail head और टेल टेल टेल, तो इसने टोटल आठ बन गए। अब इसने पूछा कि आपसे प्रोबेबिलिटी किसकी, टू हेड की, तो दो हेड इसमें कितनी बार आ रहा है, दो हेड उसमें देखो एक बार यहाँ पर आ रहा है, एक बार यहाँ पर आ रहा है, एक बार यहाँ पर आ रहा है, तो इसकी प्रोबेबिलिटी बन गई three upon eight. At least two head, at least का मतलब है कि कम से कम दो हेड आने चाहिए, तो दो से ज़्यादा जो केस होंगे वो भी इसमें ले सकते हैं। तो दो हेड तो इसमें आ ही रहे हैं और इसके अंदर भी कम से कम दो तो आ ही रहे हैं, दो से ज़्यादा भी आ रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, हम इसको भी ले सकते हैं। तो फोर अपॉन एट यानी इसका आंसर बनेगा वन अपॉन टू। अगर हम डाइस का एग्जाम्पल लें कि एक डाइस को हमने रोल किया दो बार, तो डाइस को जब हम दो, दो बार रोल करते हैं तो सैंपल स्पेस इसका बनेगा वन वन, ऐसे वन की लाइन बनेगी सिक्स तक, one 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 two one three इस तरह से लेकर वन सिक्स तक। फिर टू की लाइन बनेगी ये भी टू सिक्स तक बनेगी। तो इसी तरह से आपको three one four one five one six one six की लाइन जो एंड होएगी सिक्स सिक्स तक एंड होगी। तो टोटल टोटल मिलाकर इसके अंदर थर्टी सिक्स इवेंट बनते हैं। अब कहता है कि डाइस को आपने दो बार रोल किया, कर दिया जी। What is the probability of getting a difference of two point. दो, जो दो नंबर आएंगे ना उन दोनों में दो पॉइंट्स का डिफरेंस हो, जैसे वन और थ्री, दो पॉइंट का डिफरेंस आ गया, या थ्री और वन, दो पॉइंट का डिफरेंस आ गया। तो कौन कौन से इवेंट बनेंगे, एक तो वन थ्री हो गया, पहला यही बनेगा वन थ्री और थ्री वन। दूसरा इवेंट क्या बन सकता है, two four, four two, five three, three five, two six, six four, two नहीं टू सिक्स नहीं बनेगा, four six, four six and six four. तो ये सारे इवेंट ऐसे जिसमें डिफरेंस टू आ रहा, प्लस आ रहा है, माइनस आ रहा है, डजेंट मैटर, डिफरेंस देखना है बस आपको। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ केस ऐसे हमारे पास हैं, तो इसकी प्रोबेबिलिटी आ जाएगी एट अपॉन थर्टी सिक्स। चार से इसे काट देंगे तो आंसर आ जाएगा टू अपॉन में नाइन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट टॉपिक देखो। नेक्स्ट टॉपिक में कहता है कि relative frequency of definition of probability. अब रिलेटिव फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या है, इसके अंदर क्या आपको ये बताना चाह रहा है, कहता है कि दिस डेफिनेशन, यहाँ से देखो, this definition of probability was first developed by the British mathematics in connection with the survival probability of a group of people. Let us consider a random experiment repeated a very good number of time. मतलब ये मान लो कि आपके पास एक रैंडम एक्सपेरिमेंट है जिसके अंदर आपको काफ़ी बार आपको पास एन दिया हुआ है, मतलब टोटल नंबर ऑफ इवेंट जो है ना काफ़ी ज़्यादा बड़े दिए हुए हैं, आ, से एन, उसको हम मान लेते हैं कि N. An identical set of condition, we next assume that an event A occurs F A times. हम मान लेते हैं कि एक इवेंट है वहाँ पर ए जो कि एफ ए बार वहाँ पर आ रहा है, मतलब दो बार आ रहा है, दस बार आ रहा है, पंद्रह बार आ रहा है, तो उसको एफ ए की जो वैल्यू हमने मान ली। Then the limiting value of the ratio of F A to N, तो उसकी अगर हम लिमिटिंग वैल्यू निकालें, जैसे probability का फार्मूला हम लगाते हैं वैसे ही probability का फार्मूला लगाएंगे एफ ए अपॉन में एन, लेकिन यहाँ पर जो, अ, एन जो है ना काफ़ी बड़ा है, इसलिए हम यहाँ पर एक लिमिट अप्रोच कर देते हैं, limit N tends to infinity. बस इसमें if A and the B are event associated with the random experiment having sample space S, एक हमारे पास सैंपल स्पेस है जिसको हमने नाम दिया एस, और उसके अंदर एक इवेंट है ए। तो अगर यहाँ पर ए बी का सबसेट है, यानी ए के जो एलिमेंट हैं वो सारे के सारे बी के अंदर हैं, ए और बी दोनों इवेंट किस में से हैं, एस में से हैं, ठीक है। तो ए अगर बी का सबसेट हो तो, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए जब आप निकालोगे तो या तो प्रोबेबिलिटी ऑफ बी के बराबर होगी या उसके छोटी होगी, कभी बड़ी नहीं हो सकती, क्योंकि ए के अंदर जो एलिमेंट होंगे वो बी से कम होंगे, उससे ज़्यादा नहीं होंगे। दूसरी जो प्रोबेबिलिटी इसमें बनेगी, अगर हम पी बी माइनस ए निकालते हैं, यानी probability of B not A, B के एलिमेंट होने चाहिए लेकिन ए के नहीं होने चाहिए, तो उसमें हम ऐसे भी कर सकते हैं probability of B minus probability of A.
जो सेकंड इसमें आपको पॉइंट दे रखा है उसमें कहता है कि two event A and B are mutually exclusive. दो इवेंट है हमारे पास जो कि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है। जैसा आप, आपको पता ही है कि जो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होते हैं उसमें इंटरसेक्शन जीरो के बराबर होता है। अगर आप इसमें यूनियन वैल्यू निकालते हैं तो सिंपली क्या हो जाएगा, पी ए प्लस में पी बी कर दो। यूनियन का मतलब दोनों को इकट्ठा करना होता है, तो जब उसके अंदर कुछ कॉमन है ही नहीं तो सीधा सीधा हम क्या करेंगे, पी ए और पी बी दोनों की प्रोबेबिलिटी को ऐड कर देंगे तो वो बन जाएगा उसका यूनियन। अगर आपके पास इसी तरीके से तीन एलिमेंट हैं जो कि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं तो उसका आपका यूनियन निकालना है तो उसमें भी आप ऐसे ही कर सकते हैं, पी ए प्लस में पी बी प्लस में पी सी इक्वल्स टू में probability of A union B union C. दोनों सेम कंसेप्ट है, तीन हो, चार हो, पाँच हो, छः हो, दस हो, कितने भी हो, अगर वो सारे के सारे म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं तो उन सब की आप अलग अलग प्रोबेबिलिटी निकाल दो और उनको ऐड कर दो तो वो उनकी यूनियन के बराबर ही आएगा। अगर दो इवेंट आपके पास हैं, दोनों एग्जॉस्टिव हैं, एग्जॉस्टिव मतलब उन दोनों का जब आपको इकट्ठा करते हैं, इकट्ठा करने पर पूरा का पूरा सैंपल स्पेस बन जाता है। अगर पूरा का पूरा सैंपल स्पेस बन गया तो इसका मतलब जो प्रोबेबिलिटी निकालोगे सैंपल स्पेस की तो वन होती है, तो probability of A union B अगर आप निकालोगे तो वो हमेशा वन के बराबर आएगी। कंडीशन क्या रहेगी, अगर ए और बी दोनों एग्जॉस्टिव इवेंट हैं तो। ऐसे ही अगर आपके पास दो से ज़्यादा इवेंट एग्जॉस्टिव हैं, यानी उन सबका अगर आप यूनियन कर रहे हो और पूरा का पूरा सैंपल स्पेस आ रहा है, तो यहाँ पर भी सेम कंसेप्ट अप्लाई होगा कि उन सबकी यूनियन का जो प्रोबेबिलिटी आएगी वो हमेशा वन के बराबर ही आएगी। थ्री, तीन इवेंट है ए बी सी, तीनों इक्वली लाइकली हैं। तीन इवेंट है, तीनों इक्वली लाइकली है, मतलब उन तीनों के होने की प्रोबेबिलिटी सेम है। तो इसका मतलब probability of A, probability of B, probability of C, तीनों के तीनों आपस में इक्वल आएंगे, जो भी वैल्यू आएगी इसकी। उसके बाद कहता है कि भाई addition theorem on total probability. इसमें जैसे हमने अभी पढ़ा कि ए और बी दोनों अगर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं तो यूनियन का जो प्रोबेबिलिटी आएगी वो इन दोनों के सम के बराबर आएगी, और अगर एक से ज़्यादा इवेंट है तो भी हम यही चीज़ अप्लाई करेंगे, probability of A union B union C. यहाँ पर A two one, A two, A three लिखा हुआ है, पीछे हमने पढ़ा था ए बी सी में, बस इतना सा फर्क है, बाकी चीज़ें तो सारी की सारी वही हैं। Probability of A union B, probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B होता है। तो नॉर्मल फार्मूला ये होता है। अभी पीछे जो हमने फार्मूला पढ़ा था उसमें पढ़ा था probability of A union B equals to probability of A plus probability of B, लेकिन ऐसा तब होता है जब ए और बी दोनों म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट होते हैं, दोनों में कॉमन कुछ भी नहीं होता। अगर दोनों में कुछ कॉमन आ जाता है तो उसको हम यहाँ पर माइनस करते हैं। इसी तरह का फार्मूला आपने सेट्स में भी पढ़ा था, सेट्स में भी ऐसे ही फार्मूला पढ़ा था, वहाँ पर नंबर ऑफ एलिमेंट हम करते थे, यहाँ पर प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट करते हैं, बस इतना सा डिफरेंस है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर कहता है कि भाई एक नंबर आपको सिलेक्ट करना है, 25 नेचुरल नंबर है, जो 25 नेचुरल नंबर है उसमें से आपको नंबर सिलेक्ट करना है। तो what is the probability that it would be divisible by four और सेवन, तो आपको probability बतानी है फोर की और सेवन की। अब यहाँ पर जो नंबर फोर से डिवाइड होगा वो सेवन से डिवाइड हो सकता है क्या? क्या ऐसा कोई नंबर है जो दोनों से डिवाइड हो रहा हो? लेकिन आपको नंबर सिर्फ देखने कहाँ तक, फर्स्ट ट्वेंटी फाइव तक। तो फर्स्ट ट्वेंटी फाइव तक अगर मैं देखूँ जो फोर से डिविजिबल होने वाले नंबर हैं वो है हमारे पास कौन कौन से, एक तो चार है, एक आठ, फिर बारह, फिर सोलह, फिर बीस और फिर चौबीस, ठीक है। और सेवन से डिवाइड होने वाले नंबर में देखूँ तो क्या है, सेवन, फिर फोर्टीन, फिर ट्वेंटी वन। इन दोनों में अगर आप देखो तो कॉमन कुछ भी नहीं है, मतलब अभी ये दोनों इवेंट जो है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है। तो अगर मेरे को ये निकालना है कि probability ऑफ फोर और seven divisible by divisible by four और सेवन, तो मेरे को सिंपली क्या कर देना है ना, मेरे को probability निकालनी है डिविजिबल बाय फोर की प्लस probability निकालनी है मेरे को डिविजिबल बाय सेवन की। दोनों की अलग अलग करनी है क्योंकि यहाँ पर दोनों इवेंट कौन से हैं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट हैं, दोनों में कॉमन कुछ भी नहीं है। तो फोर से डिवाइड होने वाले कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, सिक्स अपॉन ट्वेंटी फाइव, इधर आ जाएगा आपके पास थ्री अपॉन ट्वेंटी फाइव, तो ये आ जाएगा टोटल नाइन अपॉन ट्वेंटी फाइव, ये हमारा इसका आंसर आ जाएगा। <coughs> उसके बाद अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमें इसी के नीचे दिया हुआ है, इसमें कहता है कि एक number is selected random from the first one thousand natural number, what is the probability that it would be a multiple of five और नाइन। अब एक, एक हज़ार तक नंबर आपको लेने हैं, तो अब इसमें क्या ऐसी पॉसिबिलिटी है, कुछ ऐसे नंबर हो सकते हैं जो फाइव और नाइन दोनों से डिवाइड होते हों। जैसे यहाँ पर तो था म्यूचुअली एक्सक्लूसिव था, ऐसा कोई भी नंबर नहीं था, लेकिन यहाँ पर तो ऐसे हो सकते हैं। तो पहले फाइव से डिवाइड होने वाले नंबर हम देखते हैं कि कितने होंगे। तो डिविजिबल बाय फाइव अगर हम देखें तो यहाँ पर नंबर आएगा आपके पास पाँच, फिर दस, फिर पंद्रह, इस तरह से करते करते बीच में कहीं पर नब्बे भी आएगा, और उसके बाद फिर ऐसे ही चलते चलते ऐसे बहुत सारे नंबर आएंगे, थाउजेंड तक जाएंगे हम। तो अगर हम ये वाले नंबर काउंट करें पाँच से लेकर कहाँ तक, हज़ार तक, तो कितने नंबर होंगे हमारे पास ये। तो ये पता लगाने के लिए कि कितने नंबर होंगे, आप सिंपली क्या करो, वन थाउजेंड को फाइव से डिवाइड कर लो। आ, तो वन थाउजेंड को फाइव से डिवाइड करेंगे तो इस तरह के हमारे पास दो सौ नंबर आएंगे, ठीक है, जो कि पाँच से डिवाइड होने वाले हैं। ऐसे अगर हम नाइन से डिवाइड होने वाले नंबर जो है वो चेक करें, वो कितने बनेंगे, नाइन हो गया, नाइन के बाद एटीन हो गया, उसमें भी कहीं ना कहीं नाइन्टी आएगा, ऐसे और भी नंबर आएंगे। वन थाउजेंड तो नहीं आएगा, उससे पहले ट्रिपल नाइन आएगा। तो यहाँ पर नाइन से लेकर अगर हम इनके नंबर निकालना चाहते हैं तो टोटल हमारे पास तो वन थाउजेंड है ना, तो वन थाउजेंड को अगर हम नाइन से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास जो बनेगा, वन थाउजेंड को नाइन से डिवाइड करेंगे तो एक रिमाइंडर आ रहा है, तो एक वन मतलब 111 नंबर तो ऐसे पूरे पूरे होंगे जो इससे डिवाइड हो जाएंगे। अब ऐसे नंबर जो 5 या 9 दोनों में से किसी से भी डिवाइड हो जाएं, तो उसके लिए हम पहले यहाँ पर देखते हैं डिविजिबल बाय 5 एंड 9। क्या दोनों में ऐसे कोई नंबर है जो दोनों से डिवाइड हो रहे हैं, 5 से भी डिवाइड हो रहे हैं, 9 से भी डिवाइड हो रहे हैं, मतलब इन दोनों का एलसीएम निकाल लो, 5 9 जब 45, तो 45 से डिवाइड होने वाले नंबर, तो 45 खुद होगा, 90 भी होगा। इस तरह से करते करते 1000 तक अगर हम जाएंगे तो कितने नंबर बनेंगे, तो 1000 को आप डिवाइड करोगे किससे, 45 से, तो 22 नंबर हमारे पास ऐसे आएंगे, ठीक है, उसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा बचेंगे, 22 नंबर हमारे पास ये आ गए। तो मतलब यहाँ से हमें ये पता चल गया कि कुछ नंबर ऐसे भी हैं जो दोनों से डिवाइड हो रहे हैं, मतलब ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है। तो इसमें जब फार्मूला आप लगाओगे तो उसमें सेकंड वाला जो फार्मूला हमने करा था कौन सा, पी ए प्लस में P B minus P A intersection B, ये वाला फार्मूला आपको लगाना है। तो पी ए का मतलब है कितने नंबर आ गए यहाँ पर, 200, तो ये बनेगा आपके पास 200 अपॉन 1000 प्लस दूसरे में कितने हैं, ट्रिपल वन अपॉन थाउजेंड माइनस जो दोनों में से कॉमन है वो है 22 अपॉन में 1000। तो इसको आप पूरे को सिंप्लीफाई कर दोगे तो सिंप्लीफाई करके आपके पास वैल्यू बन रही है 29 अपॉन में 1000 और 290 अपॉन में 1000। तो आंसर आ जाएगा आपका 0.29 या सीधा फ्रैक्शन में रहने दो 29 अपॉन में 100। अगर ऐसे आपके पास तीन इवेंट हो जाएं, ए बी सी तीन इवेंट हमारे पास हैं, तो उसमें अगर हम उनकी यूनियन निकालना चाहें तो यूनियन निकालने के लिए भी फार्मूला यहाँ पर उसी तरीके से बनेगा, पी ए प्लस में पी बी प्लस में पी सी, जैसे हम सेट्स में बनाते थे, माइनस, अब इसमें जो दो दो के इंटरसेक्शन है वो माइनस करने, minus intersection of A B minus probability of intersection A C minus probability of intersection B C, और उसके अंदर प्रोबेबिलिटी जो तीनों की है, तीनों का इंटरसेक्शन वाला जो पार्ट है उसको तीनों को आप उसमें ऐड कर देना है, तो ये आपके पास टोटल इसका यूनियन आ जाएगा। जैसे ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, इसमें यहाँ पर कहता है कि there are there are three person A B C, ठीक है, having different age, the probability that A survive another 5 year is this. A survive कर रहा है, इसकी प्रोबेबिलिटी आपको ये दे रखी है। बी सर्वाइव करता है, इसकी प्रोबेबिलिटी आपको दे रखी है 0.6, और सी सर्वाइव कर रहा है, इसकी प्रोबेबिलिटी आपको दे रखी है 0.50। The probability that A and B survive, A and B मतलब दोनों सर्वाइव कर रहे हैं, तो ए इंटरसेक्शन बी, इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी दे रखी है 0.46। B and C survive मतलब probability of B intersection C, ये दे रखा है 0.32, and probability of A and C survive इसकी दे रखिए zero point four eight and the probability that all these three person survive for another five year, और अगर तीनों ही सर्वाइव कर रहे हैं ए बी, बी बी और सी बी, इसकी प्रोबेबिलिटी है 0.26। तो आपको ये निकालना है कि probability that at least one of them survive for another five year, कि कम से कम उन तीनों में से कोई एक जो है अगले पाँच साल तक सर्वाइव करेगा, जिंदा रहेगा। तो इसके लिए क्या करना है आपको, ये फार्मूला अप्लाई कर देना है बस। तो zero point eight zero, zero point six zero, zero point five zero, intersection वाले तीनों माइनस करने, तो zero point four six, zero point three two, zero point four eight और लास्ट में जो है इसको प्लस कर देना है। तो इन सबको अगर हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास टोटल जो आंसर है वो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन ज़ीरो। तो इन तीनों में से कोई एक कम से कम सर्वाइव करेगा तो इसकी प्रोबेबिलिटी बनेगी ज़ीरो पॉइंट नाइन ज़ीरो। प्रोबेबिलिटी। अब जैसा कि इसका नाम है ना कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, वैसे इसका काम भी है। तो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी जब हम करते हैं, इससे पहले जो आपने जितनी भी अभी तक करी है ना वो अनकंडीशनल प्रोबेबिलिटी, मतलब वहां पर कोई शर्त नहीं थी, वहां पर कोई कंडीशन नहीं थी भाई ऐसा होगा तो फिर ऐसा करने के लिए क्या करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। अब यहाँ पर आपको एक कंडीशन दी जाएगी, मान लो आपने पहली एक बॉल निकाल ली है, अब दूसरी बॉल आप निकालने जा रहे हो तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है पहली बॉल बॉल के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि आ, कहता है कि if the occurrence of one event से बी, एक इवेंट हमने मान लिया, उसका नाम रख लिया हमने B, is influenced by the occurrence of the another event A. अब ये जो इवेंट ए ऑलरेडी हो चुका है उसकी जो प्रोबेबिलिटी है उससे अब बी की प्रोबेबिलिटी है वो इन्फ्लुएंस होगी, प्रभावित होगी, चेंज होगी। Then the two events A and B are known as dependent event. तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे इन इवेंट्स को dependent event. We use the notation P B by A. P B by A मतलब इसको कैसे रीड करते हैं, हम शॉर्ट में ऐसे रीड कर लेते हैं बी बाय ए, लेकिन एक्चुअली में क्या रीड करने का तरीका है, probability of the event B, जो मतलब आप पहले लिख रहे हो आप उसकी प्रोबेबिलिटी निकाल रहे हो, probability of the event B given that the event A has already occurred, यानी ए पहले हो चुका है, ए पहले हो चुका है, आपको बी की प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है। या आप ऐसे रीड कर सकते हो the conditional probability of B given A. तो लिखने का, करने का, तो बोलने का जो तरीका है वो दोनों में से आप कोई भी यूज कर सकते हो, लेकिन हम उसको और शॉर्ट कर देते हैं, हम सिंपली बोल देते हैं P B by A. To suggest that another event B will happen if and only if the first event A has already happened. मतलब ये हो गया कि ए ऑलरेडी हो चुका है, हमें उसके अकॉर्डिंग बी की प्रोबेबिलिटी बतानी है कि बी की अगर होगा तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो this is called conditional probability. Formula इसका क्या रहेगा, पी अगर बी बाई ए आप निकालना चाहते हो तो ऊपर आएगा दोनों का intersection divided by probability of A. अगर आप ए बाई बी निकालना चाहते हो कि probability of A if B is already given, तो ऊपर तो इंटरसेक्शन ही रहेगा। ऊपर इंटरसेक्शन में आप ए इंटरसेक्शन बी लिखो या बी इंटरसेक्शन ए लिखो, उससे तो कुछ फर्क पड़ेगा नहीं। हाँ, डिनोमिनेटर का ध्यान रखना है, जो आप यहाँ पर नीचे लिख रहे हो वही टर्म आपकी नीचे आएगी। यहाँ पर पी ए नीचे था तो यहाँ पर पी ए आ गया, यहाँ पर बी नीचे है तो यहाँ पर पी बी आ जाएगा। तो ये फार्मूला हम यूज़ करेंगे कंडीशनल probability के लिए। अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ भी हैं जो आपको फॉलो करनी है। सबसे पहली प्रॉपर्टी अगर हम बात करें, यहाँ पर कहता है कि probability of A by S, S का मतलब कंप्लीट सैंपल स्पेस, पूरा का पूरा सैंपल स्पेस। अगर हम इसकी probability निकालें तो किसके बराबर होगी, तो ऊपर कह रहा है कि भाई ए इंटरसेक्शन एस और नीचे कह रहा है पी एस। अब ए और एस का इंटरसेक्शन अगर हम निकालें, ए क्या है, ए एस का ही तो एक पार्ट है, तो अगर हम दोनों का इंटरसेक्शन निकालेंगे तो आएगा क्या हमारे पास, हमारे पास आएगा यहाँ पर पी ए और नीचे क्या है पी एस। पी एस मतलब पूरे के पूरे सैंपल स्पेस की probability. अब ये तो ऑलरेडी हम जानते हैं कि अगर हम पूरे सैंपल स्पेस की probability निकालते हैं तो वन के बराबर होती है, तो डिवाइडेड बाय वन यानी आंसर आ गया पी ए। यानी अगर पी ए बाई एस निकालना है आपको, डायरेक्टली आप पी ए निकाल दो, आंसर आपका आ गया। पी ए बाई ए यानी probability of A if A has already occurred, तो इसमें क्या होगा, ऊपर ए इंटरसेक्शन ए करेंगे और ए और ए का इंटरसेक्शन क्या होता है वो तो ए ही रहेगा ना भाई, दोनों में कॉमन तो वो खुद ही रहेगा। तो P A divided by P A answer आ जाएगा one. P S by A, S by A मतलब फिर ऊपर वो इंटरसेक्शन आएगा लेकिन इस बार नीचे ए आएगा। अब जैसे हमने यहाँ पर समझा कि इंटरसेक्शन तो पी ए के बराबर ही होगा, तो यहाँ पर जब आप पी ए पुट करोगे, पी ए से पी ए कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या वन, यानी probability of S by A one के बराबर हो गया। probability जब भी आप निकालते हो कंडीशन probability, तो जो probability का बेसिक रूल है कि भाई जीरो से वन के बीच में रहेगी, तो चाहे कंडीशन भी दे रखी हो probability तो वैसे ही रहेगी, यानी probability जीरो से वन के बीच में ही लाई करेगी। उसके बाद जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी आपके पास probability of A union B by F. तो जैसे आप ए यूनियन बी का फार्मूला लिखते हो ना, यहाँ पर कह रहा है कि भाई ए यूनियन बी की probability निकालो if F has already occurred. अब इसको आपको याद करने के लिए जो सिंपली जो सिंपल फार्मूला हमारे पास था, कौन सा हमारे पास था formula probability of A union B का, ये क्या होता है हमारे पास पी ए, ठीक है, फिर होता है पी बी, फिर होता है minus P A intersection B, ये फार्मूला होता है। अब यहाँ पर अगर कंडीशनल probability दे दी जाए, अगर ये कहे कि भाई if F has already occurred, तो फार्मूला क्या बनेगा, सबके साथ ऐसे ही कर दो, A by F, B by F and A intersection B by F, बन गया फार्मूला। तो अलग से कुछ ऐसा याद करने की जरूरत नहीं है आपको, वो पहले वाला फार्मूला याद है यूनियन का, तो बस आपको सभी के साथ कंडीशनल probability यूज कर देनी है, इसका फार्मूला बन जाएगा। अब यहाँ पर कहता है probability of A union B F, ये बराबर खाली इन दोनों के होगा। कब होगा, अगर ए और बी दोनों डिसजॉइंट सेट होंगे। डिसजॉइंट का मतलब होता है कि जहां पर कॉमन कुछ भी ना हो। जब कॉमन कुछ भी नहीं होगा तो इंटरसेक्शन क्या आएगा, जीरो आएगा ना, तो इसलिए इसकी जो वैल्यू है वो जीरो हो जाएगी, तो हमारे पास फार्मूला सिर्फ ये बनेगा। Probability of A not by B, तो ए नॉट बाय बी मतलब ए के ना होने की probability if B has already occurred. तो सिंपली क्या करना है कि one minus P A by B, जैसे हम ए नॉट का फार्मूला लिखते हैं वही फार्मूला है। ए नॉट का फार्मूला क्या था, one minus P A अब यहाँ पर अगर आपने बी कर दिया तो यहाँ पर भी बी कर दो ना, जैसे वहाँ पर किया था वो फार्मूले में। तो इस तरह से आप फार्मूले याद रख सकते हो। तो यही सब फार्मूले हम यूज़ करने वाले हैं इस पूरी की पूरी कंडीशनल probability में। तो इंडिपेंडेंट इवेंट, जैसा कि हमने इसका नाम है कि independent event, if the occurrence of the second event B is not influenced by the occurrence of the first event A. Conditional probability में क्या था कि जो बाद वाला इवेंट था वो पहले वाले इवेंट से प्रभावित था, उसका उसके ऊपर इंपैक्ट पड़ता था, उसका असर पड़ता था। लेकिन इंडिपेंडेंट इवेंट वो होगा जब दूसरे वाले उसका इवेंट का असर, पहले वाले इवेंट का असर दूसरे की probability पर ना पड़े। दोनों अलग अलग इंडिपेंडेंट है, दोनों को एक दूसरे से कोई मतलब नहीं है। तो इस तरह के इवेंट होते हैं इंडिपेंडेंट इवेंट। तो यानी इसका मतलब है कि अगर आप probability of B by A निकालना चाह रहे हो, इंडिपेंडेंट इवेंट अगर है तो सिंपली यहाँ पर क्या आएगा, probability ऑफ बी आ जाएगा, क्योंकि ए की probability का असर उसके ऊपर पड़ेगा ही नहीं, जो भी probability बी की आनी है वही आएगी। ऐसे अगर probability of A by B निकालना चाहते हो आप तो ये बनेगा probability ऑफ ए। अगर हम इन दोनों के कॉम्बिनेशन का यूज़ करें, अगर हम इन दोनों के कॉम्बिनेशन का यूज़ करें, probability of B by A का फार्मूला क्या बनेगा, probability of B intersection A divided by probability of A, ये फार्मूला बनेगा। और यहाँ पर क्या आ जाएगा आपके पास, probability ऑफ बी। तो इसको अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूँ तो probability of B intersection A ये क्या बनेगा, probability of A into probability of B. यानी अगर दोनों इवेंट इंडिपेंडेंट हैं तो इसका मतलब होगा कि जो इनका इंटरसेक्शन होगा हमेशा इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन के बराबर होगा। अब आप बी इंटरसेक्शन ए लिखो या ए इंटरसेक्शन बी लिखो, उससे को तो कुछ फर्क पड़ना नहीं है क्योंकि वो दोनों बिल्कुल सेम होते हैं। तो हमारे पास फार्मूला बन गया कि अगर दो इवेंट इंडिपेंडेंट हैं तो उनका इंटरसेक्शन जो होगा probability का वो पी ए इंटू में पी बी के बराबर होगा। ये वाला फार्मूला आपको यूज़ करना है। अब इसमें और क्या हो सकता है, अगर कहता है कि भाई ए इंटरसेक्शन बी है तो हम ऐसे लिखेंगे, ए इंटरसेक्शन सी है तो हम ऐसे लिखेंगे, और बी इंटरसेक्शन सी है तो हम ऐसे लिखेंगे। और अगर दो से ज़्यादा भी इवेंट है, मान लो तीन इवेंट भी हैं, तो हम कैसे लिखेंगे, probability of A intersection B intersection C, तो ये आएगा probability of A into probability of B into probability of C. तो इस तरीके से आप इसको लिखते जाएंगे। आगे कहता है कि अगर अगर ए और बी दोनों इवेंट इंडिपेंडेंट हैं तो इसका मतलब अगर आप ए और बी नॉट को लोगे तो वो भी इंडिपेंडेंट रहेगा, तब यानी बी नॉट की जो probability है उसके ऊपर ए का असर नहीं पड़ेगा। और ऐसे ए नॉट और बी ये दोनों भी इंडिपेंडेंट होंगे, और ए नॉट और बी नॉट ये दोनों भी इंडिपेंडेंट होंगे। यानी ए और बी अगर स्वतंत्र हो गए हैं तो उन्होंने कई लोगों को स्वतंत्र करा दिया है। ए और बी अगर इंडिपेंडेंट है तो ए बी नॉट ये भी इंडिपेंडेंट होगा, ए नॉट और बी ये भी इंडिपेंडेंट होगा, और ए नॉट बी नॉट ये भी इंडिपेंडेंट होगा।
आगे कहता है कि थ्योरम ऑफ कंपाउंड probability में for any two event A and B the probability that A and B occur simultaneously is given by the product of the unconditional probability of A and the unconditional probability of B given that A has already occurred. तो probability of A intersection B किसके बराबर हो गया, probability of A into probability of B by A. जो अनकंडीशनल probability होती है जिसमें हमने पढ़ा था कि भाई probability of A intersection B इसके बराबर होता है, मतलब हमने इसका फार्मूला पढ़ा था, इसका फार्मूला क्या होता है, इसको अगर मैं नीचे ले जाऊं probability of A intersection B तो इसके बराबर हो जाएगा ना। तो सेम यहाँ पर ऐसे ही बनेगा, अगर तीन आपके पास होंगी probability of A intersection B intersection C, तो इसको आप कैसे लिखेंगे, probability of ए इंटू में probability of B if A has already occurred. यहाँ लिखेंगे probability of C if probability of A and B already occurred. यानी आपको अगर A intersection B intersection C की निकालनी है probability तो पहले probability ऑफ ए लिखो, फिर probability of B by A लिखो, मतलब ए ऑलरेडी हो चुका है अब आप बी की निकाल रहे हो, फिर आप सी की लिखो क्योंकि ए और बी उसमें ऑलरेडी हो चुके हैं। तो इस तरीके से आप इसको एक्सप्रेस कर सकते हैं। इसके बाद हम डिस्कस करते हैं रैंडम वेरिएबल। अब रैंडम वेरिएबल क्या होता है, जब भी हम कोई एक्सपेरिमेंट करते हैं तो उस एक्सपेरिमेंट में जो वैल्यू बाय चांस हमें मिलती है उसी को बोलते हैं रैंडम एक्सपेरिमेंट। ठीक है, अब जैसे हम कोई डाइस को हम थ्रो कर रहे हैं, मान लो हमने डाइस को पाँच बार थ्रो कर लिया, छः बार थ्रो कर लिया, हम कहते हैं कि भाई हमें चार चाहिए। अब चार उसमें एक बार आ रहा है, दो बार आ रहा है, तीन बार आ रहा है, चार बार आ रहा है, पाँच बार आ रहा है, या फिर आ ही नहीं रहा, तो हमें नहीं पता कि वो कितनी बार आ सकता है कितनी बार नहीं आ सकता। मतलब रैंडम एक्सपेरिमेंट का मतलब ये हो गया कि अगर आपने एक वैल्यू निकाल ली है तो अगली वैल्यू के बारे में कोई आप आइडिया नहीं लगा सकते कि वही वैल्यू आनी है, कोई सीक्वेंस नहीं होगा। एक्स की वैल्यू वन आ गई, वन के बाद थ्री भी आ सकती है, थ्री के बाद टू भी आ सकती है, टू के बाद जीरो भी आ सकती है। तो इस तरह से कोई भी, यानी एक्स की वैल्यू पॉजिटिव भी आ सकती है, एक्स की वैल्यू नेगेटिव भी आ सकती है, एक्स की वैल्यू फ्रैक्शन में भी आ सकती है। यानी रैंडम वेरिएबल है कि वो चीज़ कितनी बार वहाँ पर आ रही है या कौन सी वैल्यू आ रही है, उसको हम बोलते हैं रैंडम एक्सपेरिमेंट। या उसको random random variable, random variable को हम डिनोट करते हैं कैपिटल एक्स से। जैसे कहते हैं कि let S be the sample space of throwing two coin and X denote the number of head. X यहाँ पर नंबर ऑफ हेड को डिनोट कर रहा है, तो हेड उसमें हो सकता है एक बार भी ना आए तो एक्स की वैल्यू जीरो हो सकती है, हेड एक बार आ जाए, हेड दो बार आ जाए। तो इस तरह से आप जो भी एक्स यहाँ पर दे रखा होगा रैंडम वेरिएबल, उसके हिसाब से हम उसकी वैल्यू सेट करेंगे कि क्या वैल्यू आ सकती है। अब उसके बाद जब हम रैंडम वेरिएबल निकाल लेंगे तो हमें उसकी probability बनानी होगी, probability डिस्ट्रीब्यूशन। तो हम क्या करेंगे, जैसे हमने अभी ये एग्जांपल लिया कि हमने एक दो कॉइन को हमने टॉस किया, head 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 tail tail head tail tail. तो हमने क्या करना है, एक्स की वैल्यू पहले तो फाइंड करनी है कि एक्स की वैल्यू क्या हो सकती है। तो एक्स की वैल्यू जीरो भी हो सकती है, मतलब एक भी हेड नहीं आया। एक्स की वैल्यू वन भी हो सकती है, मतलब एक हेड आ गया। और एक्स की वैल्यू टू भी हो सकती है, मतलब दोनों के दोनों हेड आ गए। तो हमने यहाँ पर देखा कि जब हम x इक्वल्स टू जीरो ले रहे हैं तो हमारे पास मतलब ये केस आ रहा है, हेड नहीं आ रहा। तो इसकी probability क्या है हमारे पास, वन अपॉन फोर। अगर x की वैल्यू हम वन ले रहे हैं तो मतलब एक हेड एक टेल आ रहा है। तो ऐसे हमारे पास दो केस हो सकते हैं और दोनों की probability निकालेंगे तो आ जाएगा आपके पास वन अपॉन में टू।
और अगर हम x की वैल्यू टू लेते हैं तो उसका मतलब दोनों के दोनों हेड आ रहे हैं, तो इसकी प्रोबेबिलिटी आ गई वन अपॉन फोर। अब ये आपके पास x आया और ये आपके पास इनकी प्रोबेबिलिटी आई। इनको जब आप एक टेबल में डाल देते हैं इसको बोलते हैं हम प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। X की वैल्यू ज़ीरो, वन, टू, यहाँ पर इसकी probability one by four, one by two और वन बाई फोर। अब इसमें जो प्रोबेबिलिटी हमेशा निकलेंगी, ये जो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन बनेगा उसमें जो प्रोबेबिलिटी की वैल्यू होगी उसका जो सम होगा हमेशा वन के बराबर होना चाहिए। अगर वो वन के बराबर नहीं है तो इसका मतलब प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन वहाँ पर पॉसिबल नहीं है, वैलिड नहीं है। और दूसरी बात, जो भी यहाँ पर प्रोबेबिलिटी निकलेगी, जो प्रोबेबिलिटी का बेसिक रूल होता है कि प्रोबेबिलिटी कभी भी ना तो नेगेटिव होनी चाहिए ना वन से बड़ी होनी चाहिए। उसके बाद देखते हैं प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन। तो प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन जब आप बनाते हैं तो उसमें कहता है कि x एक रैंडम वेरिएबल है और फंक्शन ये हो गया y equals to f x. अब ये फंक्शन प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन कब बनता है, जब ये तीन कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। पहली कंडीशन क्या होगी, f x greater than equals to zero होना चाहिए। दूसरी कंडीशन क्या होगी, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक इसका अगर हम इंटीग्रल करते हैं तो इसकी वैल्यू वन आनी चाहिए। और जब आप इसकी वैल्यू निकालोगे ए से लेकर बी तक की लिमिट के लिए, तो सिंपली आपको क्या करना है, ए से बी तक का जो एफ एक्स डी एक्स है वो आप निकालोगे तो ये तीनों की तीनों कंडीशन जिस फंक्शन के अंदर सेटिस्फाई हो उसको हम बोलेंगे प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन। अब उसके बाद आता है mean and variance of the probability density function. Mean क्या होता है, इसका वेरिएंस क्या होता है। मीन निकालने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, जो भी प्रोबेबिलिटी आई है उसको उसकी एक्स आई से मल्टीप्लाई करना है। जो भी प्रोबेबिलिटी आई है आपके पास उसको उसकी एक्स आई से मल्टीप्लाई कर देना, तो वो आपका बनेगा मीन, ठीक है, उसका सम करने के बाद। और वेरिएंस का फार्मूला क्या होगा, sigma P I X I square minus sigma P I X I का होल स्क्वायर। या आप इसको दूसरे वर्ड्स में आप ऐसे भी लिख सकते हो, जब आप P I X I square लिख रहे हो तो इसको लिखेंगे ई एक्स स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा ई एक्स का होल स्क्वायर। ई एक्स मतलब जो हमने यहाँ पर निकाला एक्सपेक्टेड वैल्यू। जो मीन होता है उसको आप एक्सपेक्टेड वैल्यू भी बोल सकते हो, उसको आप एक्सपेक्टेशन भी बोल सकते हो, डिनोट उसको ई एक्स से कर सकते हो या एवरेज भी बोल सकते हो। ये सारे के सारे नाम इसके मीन के हैं। तो मीन हमने निकाल लिया, वेरिएंस निकाल लिया, फिर स्टैंडर्ड डेविएशन निकालेंगे तो स्टैंडर्ड डेविएशन का फार्मूला अलग से आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। वेरिएंस निकालो और उसका स्क्वायर रूट कर दो, वो बन गया स्टैंडर्ड डेविएशन। अगर आपके पास यहाँ पर जो x की वैल्यू हमने अभी जो निकाली थी वो थी डिस्क्रीट वेरिएबल्स। अगर कहता है कि x हमारे पास कंटिन्यूस रैंडम वेरिएबल हो, कंटिन्यूस रैंडम वैल्यू में मतलब किसी इंटरवल को बिलोंग करता हो, उसमें जितनी भी वैल्यूज़ हैं वो सारी की सारी वैल्यूज़ आ सकती हो, तो उस केस में अगर हम मीन निकालेंगे तो क्या बनेगा, माइनस इन्फिनिटी से लेकर प्लस इन्फिनिटी तक और x इंटू में एफ एक्स। इसको सॉल्व करेंगे तो इससे आपके पास उसकी एक्सपेक्टेड वैल्यू आ जाएगी।
ठीक है। और ऐसे ही अगर आप ई एक्स स्क्वायर निकालेंगे तो ई एक्स स्क्वायर का मतलब यहाँ पर एक्स का स्क्वायर कर देना है और एफ एक्स से मल्टीप्लाई कर देना है, बाकी लिमिट आपकी वही रहेगी माइनस इन्फिनिटी से लेकर प्लस इन्फिनिटी तक। अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं एक्सपेक्टेड वैल्यू की। तो ये कह रहा है कि expect, expectation of a constant K is K, मतलब अगर आपके पास कोई कांस्टेंट है तो उस कांस्टेंट की अगर आप एवरेज निकालोगे तो वो सेम ही रहेगी, वो कांस्टेंट ही रहेगा, के का के ही रहेगा। अगर आप x प्लस वाई का एक्सपेक्टेड वैल्यू निकाल रहे हो तो आप अलग अलग करके ई एक्स की वैल्यू अलग निकाल दो, ई वाई की वैल्यू अलग निकाल दो, उन दोनों को प्लस कर दो। मल्टीप्लाई में कर रहे हो कांस्टेंट के साथ तो कांस्टेंट को बाहर करो और ई की पावर ई एक्स को सॉल्व करो, उससे कांस्टेंट को मल्टीप्लाई कर दो तो उसकी probability आ जाएगी। ई एक्स वाई है तो ई एक्स को अलग मल्टीप्लाई करो और ई एक्स ई वाई की वैल्यू अलग निकालो, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो उससे आपके पास ई एक्स वाई आ जाएगा। तो probability से जो रिलेटेड है ये सारा बेसिक concept हमारा कवर हो चुका है। जो अगली वीडियो है उसमें हम इसकी एक्सरसाइज लेंगे, सेट ए से स्टार्ट करेंगे। तब तक आप ये सारा जो बेसिक concept है उसको अच्छी तरह से लर्न कर लो, उसके फार्मूलाज को लर्न कर लो, ताकि एक्सरसाइज करने में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.